नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? I hope बहुत अच्छे होंगे। देखिए फ्रेंड्स, कितनी तेज़ी से धूप आने लगी है। तो आज मैं शाम को लगाऊँगी ग्रीन नेट, क्योंकि जो प्लांट है ना वो सारे पीले पत्ते भी होने लगे हैं और झुलस जाते हैं। बहुत ज़्यादा तेज़ धूप होने लगी है अप्रैल में ही। तो वैसे मैं हमेशा मई के मंथ में लगाती थी फ्रेंड्स, अब मैं लगाने वाली हूँ, शाम को लगा दूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, सुबह आई थी टेरेस गार्डन में और आके मैंने सारे प्लांट को नहला दिया है, धुला दिया है और पानी भी डाल दिया है और अच्छे से देखिए गार्डन की सफाई भी कर दी है। तो देखिए यहाँ पर पिटोनिया पर कितने प्यारे से फ्लावर खिले हुए हैं और अभी भी पिटोनिया की मैंने इतने अच्छे से केयर की हुई है जो बहुत ज़्यादा से ज़्यादा इस पर फ्लावरिंग हो रही है। तो देखिए फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि आप जेड प्लांट की किस तरह से केयर करेंगे इतनी गर्मी में, जिससे आपका प्लांट ज़्यादा से ज़्यादा फैलता भी रहे और अच्छी ग्रोथ करे। तो इस अच्छी ग्रोथ के लिए आपको क्या करना होगा, तो इसके लिए मैं आपको बताऊंगी पांच टिप। पांच टिप ये बहुत ज़रूरी हैं जेड प्लांट की अच्छी ग्रोथ के लिए। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब भी करना। तो पहली टिप ये है फ्रेंड्स कि सबसे पहले आपको क्या करना है, इसकी मिट्टी की गुड़ाई गुड़ाई ज़रूर करते रहना चाहिए। अगर आपके प्लांट में जगह नहीं है तो बिल्कुल ना कीजिए, क्योंकि इनकी रूट को बिल्कुल नहीं छेड़ना है आपको। तो देखिए फ्रेंड्स, गुड़ाई करनी है। अगर गुड़ाई की जगह नहीं है तो नहीं कीजिए। जैसे यहाँ पर है, इसके पास यहाँ पर नहीं है तो फ्रेंड्स मैं बिल्कुल नहीं करूँगी। और जैसे इस तरह के प्लांट है उनके अंदर आप गुड़ाई कर सकते हैं। तो गुड़ाई आप कैसे करेंगे, देखिए मेरे हाथ में अभी कैंची है तो इसी से मैं थोड़ा थोड़ा इससे, आप मिट्टी देख रहे होंगे गुड़ाई की हुई है, तो इस तरह से आप गुड़ाई करेंगे तो क्या होता है, जो इनकी रूट होती है उनको हवा पानी भी मिलता रहता है। तो जैसे जैसे जहाँ पर आपको जगह मिले वहाँ वहाँ से आप इनकी गुड़ाई कर दीजिए। तो आपको दूसरा दूसरी टिप ये है फ्रेंड्स कि इसके अंदर पानी तभी दीजिएगा जब बिल्कुल बिल्कुल मिट्टी सूख जाए। अगर ज़रा भी गीली मिट्टी है तो ये क्या होता है, प्लांट के जो ये पत्तियां होती हैं इनके अंदर फ्रेंड्स पहले से ही पानी होता है। तो अगर हम पानी डालते रहेंगे तो इनकी जो स्टेम होती हैं ये इस तरह से ये गल जाती हैं। ये तो फ्रेंड्स कटिंग है, तो इसको ये जो रूट होती है वो गल के सड़ जाती हैं और पत्तियां भी पीली हो जाती हैं और प्लांट खराब हो जाता है। तो ऐसे फ्रेंड्स आपको करना क्या है कि जब भी आप पौधों में पानी दें तो आप इनके ऊपर छिड़काव करें। बस छिड़काव करने से ही प्लांट ग्रोथ करते रहते हैं।
तो ऐसे आपको डायरेक्ट पानी नहीं देना है। डायरेक्ट पानी आपको तभी देना है फ्रेंड्स जब आपके प्लांट की मिट्टी सूख जाए। पहली टिप। दूसरी टिप ये है आपको कि ये जो प्लांट होते हैं इनको आपको कट कर देना चाहिए। जब भी न्यू न्यू जो ब्रांच निकलती हैं उनको इस तरह से कट कर देना है। जैसे ये न्यू न्यू ब्रांच निकली है इनको हम कट कर देंगे। न्यू ब्रांच को कटिंग करने से क्या होता है फ्रेंड्स कि जो हमारे जो ये स्टेम होती है तो यहाँ से ही तीन चार स्टेम और निकल जाती हैं, तो जिससे हमारा जो प्लांट है वो घना बन जाता है और फैल जाता है। तो इसी तरह से मैं अपनी टोपियारी की कटिंग से फ्रेंड्स करती रहती हूँ, इसीलिए जिससे ये अच्छी सी घनी हो जाए। और देखिए आप कितना अच्छा इसका लुक आ रहा है। तो ये दूसरी टिप ये बहुत ज़रूरी है। आप इसको पिंच भी कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर जो प्लांट है इनकी मैं पिंचिंग कर देती हूँ। जैसे ये न्यू ग्रोथ निकली हुई है तो यहाँ से मैं इसको इस तरह से निकाल दूंगी। तो जब हम निकालेंगे तो क्या होता है फ्रेंड्स, इसकी जो स्टेम होती है वो मोटी होती चली जाती है और यहाँ से ही दो तीन कलियाँ और निकल जाएंगी, स्टेम और निकल जाएंगी दो तीन, तो हमारा प्लांट है बहुत ज़्यादा घना बन जाएगा। ये देखिए मैंने एक टोकरी में लगाया था फ्रेंड्स, हमारे किचन में पड़ी हुई थी, काफ़ी दिन हो गए इसको, दो साल हो गई और ना ही मेरी टोकरी ख़राब हुई है और ना ही मेरा कोई प्लांट। कितने प्यारा सा लग रहा है और कितना अच्छा फैल रहा है। तो ऐसे आपके घर में टोकरी है, कबाड़ है, पड़ा रहता है, उसमें आप ग्रो कर सकते हैं। और अभी दूसरी टिप आपको ये भी बताऊंगी कि आप इस प्लांट की कटिंग ज़्यादा से ज़्यादा लगाएं, बहुत सुंदर लगता है गार्डन में रखा हुआ और आपके ढेर सारे प्लांट बन जाएंगे। तो ये भी काम आपको बहुत ज़रूरी करना है। तो इस तरह से ही आपके जेड प्लांट की ग्रोथ अच्छी होगी और आपका प्लांट फैलता भी रहेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, आपको इन प्लांट की कटिंग लगाना बहुत ज़रूरी है। देखिए छोटी-छोटी बॉटल से इस तरह से आप डेकोरेट करके भी इनको कटिंग से लगा सकते हैं। तो आपको कटिंग लगाना बहुत ज़रूरी है, जिससे आपके ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट हो जाएंगे। तो आपको अब क्या करना है, अगली टिप हमारी ये है कि जो हम चाय की पत्ती यूज़ करते हैं फ्रेंड्स, उसको हम धोकर सुखाकर और अपने इस प्लांट में डालेंगे। तो इससे देख सकते हैं आप पत्तियां, आप देखिए इनकी कितनी बड़ी-बड़ी सी हो रही हैं। तो आपको ये काम बहुत ज़रूरी करना है फ्रेंड्स।
तो ये जो सूखी हुई चाय की पत्ती होती है, उसका ही आप फर्टिलाइज़र दें और कोई भी फर्टिलाइज़र इसको ना दें। इसको बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की फ्रेंड्स ज़रूरत नहीं होती है। ये बहुत ही इजली और ये इजली लग जाता है। तो इसको ज़्यादा कोई खाद पानी की ज़रूरत नहीं होती है। अगर इसकी इस तरह से स्टेम टूटकर नीचे कहीं भी गिर जाती है तो ये प्लांट कभी भी फ्रेंड्स ख़राब नहीं होता है, कभी भी। ऐसे सूखा पड़ा, एक बार आप करके देखिए इस चीज़ को, एक स्टेम को काट के कहीं भी डाल दीजिए अपने गार्डन में, वो स्टेम कभी भी नहीं सूखेगी, चाहे वो धूप में हो या छाई में हो, वो इसी तरह से फ्रेंड्स पड़ी रहेगी और आप जब भी उसको ग्रो करेंगे तो वो ग्रो भी हो जाएगी। ये बहुत ही इजली प्लांट लग जाता है। तो आपको ये जो मैं काम बता रही हूँ वो आप करेंगे तो जैसे हमारे प्लांट फैल रहे हैं इसी तरह आपके भी प्लांट फ्रेंड्स फैल जाएँगे। तो देखिए ये चाय की पत्ती धुली हुई है, अभी देखिए धोई हुई है मैंने सुबह, अब मैं लेके आई हूँ। तो इनको मैं इस तरह से डाल दूँगी, चाहे आप प्लांट के ऊपर से डाल दें तब भी कोई परेशानी नहीं है। तो इस तरह से आप इसके अंदर से एक एक चम्मच अपने प्लांट में डाल दीजिए, बहुत अच्छे से ये प्लांट ग्रोथ करेगा। तो यही मैं फ्रेंड्स खाद इसमें डालती हूँ। और दूसरा आपको मैं बताऊँगी, अगर आपको चाय की पत्ती का आप लिक्विड फर्टिलाइज़र भी बना सकते हैं फ्रेंड्स, तो ये भी आप कर सकते हैं। तो देखिए मेरा तो जो मैं फर्टिलाइज़र देती हूँ वो यही है कि एक चम्मच चाय की पत्ती मैंने ली है, ये फ्रेश है चाय की पत्ती, और इस फ्रेश चाय की पत्ती को फ्रेंड्स एक गिलास पानी में डाल देंगे, एक चम्मच, एक चम्मच एक गिलास पानी में आपको डालना है। देखिए इस तरह से। अब क्या करना है, इसको ऐसे घुमा दीजिए आप, बहुत ही बढ़िया ये फर्टिलाइज़र बन जाएगा। आप डायरेक्ट भी डाल सकते हैं और इसको आप एक घंटे के लिए रख के भी डाल सकते हैं, और अगर आपको तुरंत देना है तो इस तरह से आप दे सकते हैं फ्रेंड्स। ये चाय की पत्ती का जो फर्टिलाइज़र होता है वो बहुत ही बढ़िया होता है प्लांट के लिए। तो यही आप इसके अंदर खाद डालें, कोई और खाद डालने की आपको ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। जब आप इस प्लांट को लगाएँ तो मिट्टी बहुत अच्छी बनाएँ इसकी, बस मिट्टी अच्छी बना लेंगे तो इस प्लांट में आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी खाद डालने की।
तो देखिए मैंने इसको बना लिया है फर्टिलाइज़र को और इस तरह से अब इन प्लांटों के अंदर तो मैंने डाल दी है ये चाय की पत्ती। अब मैं दूसरे प्लांट के अंदर मैं डालूँगी। तो देखिए यहाँ पर मैं इसको डाल दूँगी इस तरह से। थोड़ा थोड़ा आप इसके अंदर, सारे प्लांट के अंदर फ्रेंड्स डाल दीजिए। बहुत ही बढ़िया और बहुत अच्छी खाद है और बहुत अच्छा ये फर्टिलाइज़र है। तो ये काम आप ज़रूर करें और यही आप इसके अंदर फर्टिलाइज़र डालें, इससे ही आपके प्लांट जो है बहुत अच्छी ग्रोथ करेंगे, इसकी पत्तियाँ भी बहुत चौड़ी होंगी और बहुत ज़्यादा आपका ये प्लांट फैलता रहेगा। तो फ्रेंड्स, लास्ट टिप ये है कि इसको पूरे दिन की सनलाइट में ज़रूर रखें। इसको पूरे दिन की इसको धूप चाहिए फ्रेंड्स, धूप की इसको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अगर आप इसको धूप में नहीं रखेंगे तो आपका ये प्लांट बिल्कुल भी नहीं चल पाएगा और अच्छे से ये ग्रोथ भी नहीं करेगा। देखिए ऐसे छोटे छोटे उसमें आप लगा सकते हैं कटिंग। तो आखिरी आखिरी टिप ये है फ्रेंड्स, इसको धूप में ही रखना है आपको। पूरे दिन की धूप में ये रहेगा तो बहुत अच्छे से ग्रोथ करेगा। देखिए मैंने कई जगह पे फ्रेंड्स लगा रखा है। यहाँ देखिए जो यहाँ पर भी मैंने लगा रखा है। ये कुछ मैं प्लांट लेके आई थी, ये चीनी मिट्टी के हैं, ये कछुए हैं, इनके अंदर भी मैंने ग्रो किया हुआ है। कई जगह पर फ्रेंड्स मैंने इनको ग्रो किया हुआ है। देखिए यहाँ बॉटल के अंदर भी ग्रो कर रखा है। तो ऐसे आप बॉटल के अंदर या ऐसे छोटे-छोटे जो प्लांटर होते हैं उनके अंदर आप इनको लगाएं, बहुत अच्छे से इनकी ग्रोथ होती रहती है। तो फ्रेंड्स देखिए आप इनको धूप में रखें और पानी तभी दीजिएगा जब आपके प्लांट की मिट्टी सूख जाए। और इनकी कटिंग बहुत ज़रूरी है, आपको इनकी कटिंग भी करती रहनी चाहिए। कटिंग करने से आपका प्लांट बहुत ज़्यादा घना बनेगा और फैलेगा। तो ये थे मेरे कुछ टिप। अगर आपको अच्छे लगे हैं तो कमेंट में बताना और वीडियो को शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। Thank you.